बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम stars academy Allama Iqbal town के ई लर्निंग ऐप के ऊपर डिस्कस करने जा रहे हैं। ऑसिलेशन का हमारे पास आर्टिकल है simple harmonic motion. तो स्टूडेंट चलते हैं हम अपने आर्टिकल की तरफ। तो ज़रा तवज्जो करें और ज़रा एक्टिव होके बैठें, चाय शाय कप साथ लेके बैठा करें, एंट्री टेस्ट पढ़ने के लिए एक्टिव रहें, ठीक है। चलते हैं हम अपने आर्टिकल की तरफ। स्टूडेंट आज का हमारा आर्टिकल है S H M, simple harmonic motion. Simple harmonic motion, ये हमारा स्टूडेंट आज का आर्टिकल है जो हमने डिस्कस करना है। तो सबसे पहले हम simple harmonic motion को डिफाइन करते हैं। A type of oscillatory motion, ये ऑसिलेटरी मोशन की एक टाइप है। ऑसिलेटरी मोशन कौन सी होती है? To and fro motion of a body about a fix point, उसी की ये एक टाइप है of oscillatory motion in which acceleration of body is directly proportional to displacement of body and always directed towards mean position. लें जी, ये आपके पास इसकी डेफिनेशन है। टू एंड फ्रो मोशन है बेसिकली, ये भी क्या है, टू एंड फ्रो मोशन है, ठीक है। अब जो हमने लिखा है इसको मैथमेटिकली अगर हम प्रेजेंट करें तो स्टूडेंट क्या बनेगा कि ऐसी मोशन जिसमें acceleration of body directly proportional है किसके, डिस्प्लेसमेंट के। लाइक like अगर मैं कहता हूँ जी कि मेरे पास ये एक स्प्रिंग मैस सिस्टम है और ये एक नॉर्मल स्प्रिंग है, ये इसके साथ एक बॉडी मैस एम है, तो ये इसकी इनिशियल पोजीशन जहाँ ये रेस्ट पे होगा, ये इसको क्या कहते हैं हम, मीन पोजीशन। क्या कहते हैं जी इसे, मीन पोजीशन कहते हैं हम इसे, जहाँ पे बॉडी क्या होती है, रेस्ट पे होती है इनिशियली, जिसके अबाउट बॉडी ने क्या करना होता है, वाइब्रेट करना होता है। अब मैं अगर इसके ऊपर एक फोर्स लगाता हूँ और इसे क्या करता हूँ, इसकी इस मीन पोजीशन से डिस्प्लेस करके कहाँ ले जाता हूँ, मैं कहाँ पे ले जाता हूँ, किसी एक एक्सट्रीम पोजीशन पे से मैं यहाँ इसको ए पे ले गया।
स्टूडेंट ए पे जाके जब मैं इसे ड्रॉप करूँगा, छोड़ूंगा, तो ये क्या करेगी, यानी यहाँ से ये चली है और कहाँ चली गई है बॉडी जी, ए पोजीशन पे चली गई है। This is the A position. So student इसने क्या किया है, यहाँ से देखें ओ से ए तक इसने क्या किया है, एक डिस्प्लेसमेंट कवर किया है, कितना है वो एक्स। आप इस मैस को यहाँ पे छोड़ेंगे तो ये क्या करेगा, वापस आएगा। अच्छा, जो इसको वापस मीन पोजीशन की तरफ फोर्स लेके जाएगी उसको हम क्या कहते हैं, रिस्टोरिंग फोर्स। रिस्टोरिंग फोर्स की वजह से ये वापस आएगा। स्टूडेंट जब ये वापस आएगा मीन पोजीशन की तरफ तो ये मीन पोजीशन पे पहुंच के रुकेगा नहीं, बल्कि उसको क्रॉस कर जाएगा और स्प्रिंग को क्या करेगा, कंप्रेस करेगा और ये मीन पोजीशन से पीछे दूसरी एक्सट्रीम पे चला जाएगा, बी पोजीशन पे। तो ये देखें, ये इसकी क्या थी जी, मीन पोजीशन थी, ये इसकी क्या थी, एक एक्सट्रीम थी, और ये इसकी क्या है, दूसरी एक्सट्रीम है। सो ये मीन है, ये एक्सट्रीम है, ये मीन और एक्सट्रीम के बिटवीन क्या करेगा, मूव करेगा। यहाँ से इसको फिर वापस कौन खींचेगा, रिस्टोरिंग फोर्स। जब यहाँ था तो उधर को और यहाँ था तो इधर को, तो मीन पोजीशन पे ये रुकेगा क्यों नहीं, यानी ऐसे आ रहा तो मीन पे रुकेगा क्यों नहीं, अपने इनर्शिया की वजह से। So two factors are responsible, two factors are responsible for SHM. SHM के लिए दो फैक्टर जो है ना वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं। कौन से दो फैक्टर स्टूडेंट रिस्पॉन्सिबल होते हैं? नंबर वन है आपके पास रिस्टोरिंग फोर्स। क्या है जी नंबर वन आपके पास स्टूडेंट्स, रिस्टोरिंग फोर्स है, रिस्टोरिंग फोर्स। और नंबर टू क्या है, इनर्शिया। ये दो फैक्टर जो है ना, ये रिस्टोरिंग फोर्स किधर एक्ट करती है, toward the mean position. Extreme पे है मीन की तरफ, एक्सट्रीम पे है मीन की तरफ। ये क्या थी, ये अप्लाइड फोर्स जो उसको लेके गई है उधर, हमने एक दफ़ा जाके छोड़ दिया उसको, ठीक है। अच्छा, अब इसके अकॉर्डिंग देखें ज़रा, इसमें हम यहाँ एक साइन लगाते हैं, नेगेटिव साइन। ये क्या बताता है कि acceleration is directly proportional to displacement. जितना ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस करेंगे एक्सेलरेशन भी उतना ज़्यादा होगा, बट एक्सेलरेशन की डायरेक्शन किधर होगी, हमेशा टूवर्ड द मीन पोजीशन। यानी इस डायग्राम में आप देखें कि बॉडी अगर आप कहते हैं सर इस तरफ को जा रही है तो इसका एक्सेलरेशन हर सूरत में किधर होगा, टूवर्ड द मीन पोजीशन होगा, बॉडी जिधर मर्जी जाए, बस इस बात को अपने जहन में रख लें।
अच्छा, इसी के दौरान आपसे कहा जाए डिस्प्लेसमेंट किधर होगा, तो नेगेटिव साइन ये भी बताता है कि इन दोनों की डायरेक्शन क्या होती है, ऑपोजिट होती है। सो बॉडी जिधर भी जा रही है इसका डिस्प्लेसमेंट किधर होगा, अवे फ्रॉम मीन पोजीशन, किधर होगा, टूवर्ड द एक्सट्रीम। ये इसका क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट। अब रिस्टोरिंग फोर्स और एक्सेलरेशन, अब यहां पे ये बातें लिख लेते हैं कि x जो है ये हमेशा डायरेक्टेड होता है किधर, डायरेक्टेड टूवर्ड्स एक्सट्रीम। क्यों? क्योंकि आपने डेफिनेशन में लिख दिया है कि एक्सेलरेशन किधर है, डायरेक्टेड है टूवर्ड्स द मीन पोजीशन, और एक्सेलरेशन के डिस्प्लेसमेंट ने क्या आना है, ऑपोजिट। अच्छा जी, फिर अगली बात करते हैं हम इसमें, ए जो है वो किधर है, वो डायरेक्टेड है टूवर्ड्स मीन पोजीशन, ये डेफिनेशन में लिखा हुआ है। अच्छा, तो रिस्टोरिंग फोर्स, भाई फोर्स और एक्सेलरेशन हमेशा क्या होते हैं, सेम डायरेक्शन में, तो ये किधर डायरेक्टेड होगी, ये भी डायरेक्टेड होगी टूवर्ड्स मीन पोजीशन, ठीक है। सो अगर मैं कहता हूँ ए ज़ीरो है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, डिस्प्लेसमेंट के, सो एक्स भी क्या होगा, ज़ीरो, और यहाँ से देखें तो फिर एफ आर भी क्या होगी, ज़ीरो। अगर ए मैक्सिमम हो गया है, ए क्या हो गया है, मैक्सिमम हो गया है, तो स्टूडेंट एक्स भी क्या हो जाएगा, मैक्सिमम, और स्टूडेंट एफ आर भी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। चूंकि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, डायरेक्शन में ये क्या होंगे, ऑपोजिट। कौन दोनों ऑपोजिट होंगे, एक्स और ए, और ए और एफ क्या होंगे, एफ आर, ये सेम डायरेक्शन में होंगे, सेम डायरेक्शन, और ये दोनों क्या होंगे, ऑपोजिट डायरेक्शन। कहां से ये सारा कुछ हमने निकाला है, यहां से। अच्छा, अब एट मीन पोजीशन देखें आप, at mean position, mean position पे बॉडी कहां पे होती है, जहां बॉडी रेस्ट पे होती है, ये मीन पोजीशन थी। मीन पोजीशन पे बॉडी का डिस्प्लेसमेंट क्या है भाई, वो रेस्ट पे खड़ी है तो उसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, एक्स क्या होगा जी, जीरो। भाई एक्स जीरो है स्टूडेंट, तो इसके अकॉर्डिंगली देखें तो ए भी क्या होगा स्टूडेंट्स, जीरो, और एफ आर भी क्या होगा, जीरो। लें जी, मीन पोजीशन पे बॉडी पे यही सारा कुछ होता है। चलें एट एक्सट्रीम पोजीशन अगर हम बात करते हैं तो क्या आता है जी, extreme position. Student extreme position पे क्या होगा, एक्स जो है वो मैक्सिमम नहीं हो जाएगा। कैसे मैक्सिमम हो जाएगा, देखें आप उसको मैक्सिमम यहां ले गए ना, यहां से खींच के आप मैक्सिमम पोजीशन, इससे आगे तो नहीं जा रही, सो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, मैक्सिमम। और मैक्सिमम एक्स को क्या कहते हैं हम, एक्स नॉट या एम्पलीट्यूड कहते हैं हम इसको। क्या कहते हैं इसको? एक्स नॉट या एम्पलीट्यूड कहते हैं, ठीक है। अगर ये मैक्सिमम है तो ये भी क्या हो जाएगा? मैक्सिमम, और एफ आर भी क्या हो जाएगा? मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, अब मैक्सिमम वैल्यूज इनकी कितनी होती हैं? ये हम इसकी वैल्यू होती है आपके पास एक्स नॉट ओमेगा स्क्वायर, ये ड्राइव नहीं हम यहाँ कर रहे हैं लेकिन यूज़ कर रहे हैं। और एफ आर आपको पता है रिस्टोरिंग फोर्स का फार्मूला होता है के एक्स के इक्वल माइनस के एक्स के इक्वल, तो इसकी वैल्यू मैक्सिमम कितनी होगी? F R is equals to minus K X naught, ये इसकी क्या हो जाएगी जी? मैक्सिमम वैल्यू हो जाएगी। तो स्टूडेंट अगर मैं इनके बिटवीन ग्राफ बनाता हूँ, ग्राफ की अगर मैं बात करता हूँ कि graph between X and A, A और एक्स के बिटवीन अगर मैं स्टूडेंट्स ग्राफ बनाता हूँ लेट्स सपोज, <clears throat> तो कैसा आएगा? दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं जी, बोले शाबाश, दोनों क्या हैं? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हैं। तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्वांटिटी का ग्राफ कैसा आता है जी? Curve line? No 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 no, किस तरह का आता है? स्ट्रेट लाइन, शाबाश। तो ग्राफ क्या आएगा? स्ट्रेट लाइन। इधर हमने एक्स ले लिया, इधर हमने क्या ले लिया? एक्सेलरेशन। अच्छा, अब स्ट्रेट लाइन कैसी आएगी? ए जीरो होगा तो एक्स भी जीरो, ओके। तो कहाँ पे पॉइंट आएगा? ये ए इंक्रीज करेगा तो एक्स भी इंक्रीज, लेकिन यहां देखें नेगेटिव साइन, ये बढ़ रहा है तो ये नेगेटिवली बढ़ेगा, ये बढ़ रहा है तो ये नेगेटिवली बढ़ेगा, और अगर ये नेगेटिव कर दिया है तो ये क्या हो जाएगा? पॉजिटिव। कैसे देखें ना, ए की वैल्यू टू है, प्रोपोर्शनल है ये, तो इसकी वैल्यू भी कितनी आ गई? सपोज माइनस फोर। ए को मैंने फोर किया तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई? सपोज माइनस एट। ए को मैंने सिक्स किया तो इसकी वैल्यू माइनस ट्वेल्व, ठीक है। लेकिन अगर मैंने एक्सेलरेशन की वैल्यूज जो हैं, ये ए है और ये क्या है जी? एक्स है। अगर मैंने एक्सेलरेशन को नेगेटिव कर दिया तो उधर माइनस फोर है, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। यानी इसको नेगेटिव पुट करेंगे, ए को नेगेटिव पुट करेंगे तो डिस्प्लेसमेंट तो पॉजिटिव निकलेगा ना, कैसे? वो नेगेटिव साइन इधर आ जाएगा। अब ये नेगेटिव साइन जब उधर जाएगा तो एक्सेलरेशन इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी? पॉजिटिव। देखिए ना, आप जब इसकी वैल्यू नेगेटिव पुट करेंगे तो ये पॉजिटिव निकलेगा, इसकी वैल्यू पॉजिटिव पुट करेंगे तो क्या होगा? ये नेगेटिव निकलेगा। तो इस सेंस में फिर हम जब स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, बनेगी स्ट्रेट लाइन, लेकिन वो इस क्वाड्रेंट में आएगी। ये देखें इस क्वाड्रेंट में, क्यों? जब ए पॉजिटिव होगा तो एक्स क्या होगा? नेगेटिव, और जब एक्स पॉजिटिव होगा तो ए क्या होगा? नेगेटिव होगा। ऐसे स्ट्रेट लाइन नहीं आएगी, ओरिजिन से गुजरती हुई ऐसे आएगी। अच्छा, अगर मैं यही ग्राफ बनाता हूं किसके between, graph between A and F, तो भाई as according to Newton second law, A और एफ क्या होते हैं? ए ये है, एफ और ये है, ये क्या होते हैं जी?
डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो इसलिए ये स्ट्रेट लाइन ऐसे, क्योंकि ये इस तरह न्यूटन सेकंड लॉ ये कहता है A is directly proportional to F, negative sign नहीं होता। अच्छा, अगर हम ग्राफ बनाते हैं किसके between, graph between X and F R, तो ये कैसा आएगा स्टूडेंट्स? देखिए एक्स और एफ आर के बिटवीन ग्राफ कैसा आएगा, जैसा ग्राफ ए और किसके बिटवीन आया है, एक्स के बिटवीन। जैसा ग्राफ ए और एक्स के बिटवीन है, मैं ए की जगह एफ आर कर दूंगा, सेम ग्राफ आएगा, क्योंकि ये दोनों आपस में क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। ठीक है, तो ये ग्राफ कैसा आना चाहिए स्टूडेंट्स, ये ग्राफ आपके पास इस तरह का आएगा, इधर आपके पास एफ आर है और इधर क्या है, एक्स। ठीक हो गया, तो इस तरह से ये ग्राफ आएगा स्टूडेंट्स आपके पास किसका, इसका। तो अब हम इसमें इसकी एग्जांपल्स की बात करते हैं, तो इसकी एग्जांपल्स क्या क्या हैं जी, motion of simple pendulum, motion of simple pendulum, spring mass system, motion of spring mass system ji, motion of wires of guitar, guitar की वायर्स की मोशन, ये सारी एग्जांपल्स हैं। Motion of ball in curved dish, motion of ball in curved dish, ये एग्जांपल्स हैं सारी आपके पास किसकी, SHM की। ठीक है, तो अगर स्टूडेंट मैं क्वेश्चन करता हूं, the restoring force at mean position is, A option है maximum, B zero, C negative, D hundred newton. क्या आंसर आएगा? तो मीन पोजीशन पे देखें एक्स कितना है, मीन पोजीशन पे एक्स ज़ीरो है, ए भी ज़ीरो है और एफ आर भी क्या है, ज़ीरो। सो आंसर क्या आएगा आपके पास, एफ आर ज़ीरो। ठीक है, अच्छा जी, the direction of acceleration is always pointed towards a extreme position, B mean position, C may be mean or extreme, D none of these. तो हमने डेफिनेशन में पढ़ा है कि A is always directed toward mean position, तो इसकी क्या आ जाएगी जी, मीन पोजीशन आ जाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम <clears throat> इसमें एक और बात करते हैं। If the graph between A and X is given as, ये A और X का ग्राफ दे दिया जी इन्होंने, किसका है जी ग्राफ ये A, और इस तरफ किसका ग्राफ है जी, sorry A and T, time और एक्सेलरेशन का ग्राफ ये है। The shape of graph of x and t's will be, जी उसकी शेप क्या होगी? ए ऑप्शन है जी x है और t है, बी ऑप्शन है जी x है और t है, सी ऑप्शन है जी x है और t है, डी ऑप्शन है जी x है और t है। ये आपके पास चार ऑप्शन हैं। अब देखें हमने पढ़ा है जो ग्राफ ए और टी का होता है वैसा ही ग्राफ एफ आर और टी का होगा, क्योंकि ये आपस में क्या है डायरेक्ट। जिस तरह ए में वेरिएशन आती है, जैसे A zero F zero, A maximum F maximum, A negative F negative, ठीक है। बट जब हम इसके साथ इसकी बात करते हैं तो जहां ए पॉजिटिव वहां एक्स क्या होगा, नेगेटिव। जहां ए नेगेटिव वहां एक्स क्या होगा? पॉजिटिव, लेकिन आपस में क्या होंगे? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो स्टूडेंट देखें, अब ये ग्राफ आपके पास किसका आ रहा है जी? ये ग्राफ आ रहा है आपके पास एक्सेलरेशन का टाइम के साथ। ऐसी ही शेप तकरीबन बनेगी किसकी? डिस्प्लेसमेंट की, लेकिन फ़र्क होगा क्या? जहां ए पॉजिटिव होगा वहां डिस्प्लेसमेंट क्या होना चाहिए? नेगेटिव। तो देखें ज़रा इनमें से ए का पॉजिटिव हम्प है तो डिस्प्लेसमेंट का क्या है जी? नेगेटिव हम्प है। ए का नेगेटिव हम्प है तो डिस्प्लेसमेंट का क्या आएगा? पॉजिटिव हम्प आएगा। फिर उसका आगे नेगेटिव हम्प आएगा तो इसका क्या आएगा? पॉजिटिव हम्प। तो आपका आंसर क्या आना चाहिए? बी आना चाहिए। ठीक है, अगर वो यही क्वेश्चन ऐसे करता है, ए और टी का ग्राफ ये है, एफ आर और टी का ग्राफ बताएं, तो फिर क्या करते हैं हम? एफ आर और टी के ग्राफ के लिए क्या करते? वो बिल्कुल ऐसा ही आना था जैसा एक्सेलरेशन का है। क्यों? क्योंकि ए और एक्स फोर्स के हैं डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो वो कौन सा ग्राफ बनना था? वो ये बनना था। कैसे? ए पॉजिटिव तो एफ आर भी पॉजिटिव, ए नेगेटिव तो एफ आर भी नेगेटिव, तो फिर यहाँ एफ आर आ जाना था। ठीक, तो ये स्टूडेंट आपके पास simple harmonic motion है। कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग के लिए आप Stars Academy के पेड कंटेंट लें और सारे लेक्चर्स को एंजॉय करें, प्लस टेस्ट को एंजॉय करें। तो इसका आप टेस्ट दें, इंशाल्लाह इस टेस्ट के बाद आप देखेंगे कि आपकी कितनी अच्छी तैयारी हो जाएगी। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।